दोस्तो अगर आप emergency loan लेना चाहते हैं सिर्फ अधार कार्ट, pen card के जेरे से वो भी EMI loan application से loan तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही important है और इस application के आपको update भी दिनवाले update क्या है वो चीज़े आपके लिए जानना बहुत जरूरी है वीडियो को बिल्कुल भी skip करके नहीं द देखेगा दोस्तो मैं हुमीत और आप देख रहे हैं टेकन ओलाइन सॉलूसन में आपका स्वागत करते हैं चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो फाइन आपके स्क्रीम पे तो आप से रिक्वेस्ट करूंगा सुरू से लेकर अन्टक्स अप्रों को देखिए उसके बाद ही लोन के अप्लाइ करेगा दोस्तो हमारे फिरम अप्लिकेशन पहला से इंस्टॉल है मैं यहाँ से ओपेंड कर लेता हूँ तो दोस्तो यह है कैस्वीन इंस्टेंट परसा लोन अप्लिकेशन जो कि PC Financial दोवारा NBFC रिजिस्टर्ड है बहुत ही कमाल के अप्ल आपके सामने देखने के लिए मिलेगा लोन इमाउंट यहाँ पर देख पाएंगे 7,887 रुपय का लोन इमाउंट है और यहाँ पर टोटल डिपेमेंट करना है 8,119 रुपय जैसा के सामने देख पाएंगे कूपन भी हाँ पर 100 रुपय मिले थे जोकि हमारे डिस्कांट कि देने पड़े हैं जयसे कश्कुम के सामने देख पाएंगे और दोस्तों नीचे में देख पाएंगे पहली यह मन पर पयर मेंट करनी है lifting 1410 रुपई जयस्य क्रूंग के सामने देख पाएंगे आपको यहां पर maximum लोन दो मंत का समय आपको यहां पर मिल जाती है जरिए आप लोन्स को रिपेमेंट कर सकते हैं अब जोस्तों आप कहेंगे कि यह अप्लिकेशन यह लोन्स प्रोवाइड नहीं करा रही है तो दोस्तों बात बिल्कुल है हर एक लोग को लोन्स प्रोवाइड नहीं कराती है कुछ लोग को लोन्स प्रोवाइड करा रही है ऐसे case में बहुत से से लोग हैं जिनका बहुत सारे comment भी आ चुके हैं कि cash bin loan provide कराती है या फी नहीं या फी company बंद हो गई है इसके बारे में complete मैंने वीडियो बना चुका था दोस्तों उस वीडियो को देखने के बाद काफी लोगों को समझ में आया था और काफी लोग वीडियो नहीं देखे थे और comment box में comment करके ये पुछते हैं कि cash bin application हमें loans provide नहीं कराती है आप fake application के बारे में review करते हो तो दोस्तों मैं आपको एक बार फिर से बता दू ये भी आपक 10 रुपे यहां पर यमाई payments करनी है मैं आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि application हर एक लोगों को loans provide नहीं किरा रही है हो सकता है जो भी new user होंगे उनको यहां पर loans मिल सकता है old user को बहुती कम loans यहां पर मिलने का chances है क्योंकि मेरे case में भी ऐसा ही हुआ था जैसा कि मैं सामने देख पाएंगे 4110 रुपे यहां पर EMI payments करनी है टोटल यहां पर loan हो गया है 7877 रुपे के लिए जैसा के यहां पर देख पाएंगे दोस्तों अगर आप new user है और आप सोच रहे हैं यहां पर इस application दवारा loan apply करने के लिए तो आप definitely apply कर सकते हैं हो सकते हैं आपको यह अगर आप तक वह वीडियो नहीं देखे था डिस्क्रिप्शन पार्ट में वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगी एक बार जरूर चेक आड़ कर लें दोस्तों मैंने टॉप 5 कि हमाई loan application के बारें बताया है जिसमें कि सिफ अधार प्रान के बेस भई आप maximum loan 36 महेनों के लि पर maximum वीडियो लाइव इथ प्रूप अमेंड के साथ हमेशा वीडियो मैं लाते रहता हूं